शैडोस दिली के ग्राम मजगवा में दुकान संचालक ने प्रसूता के खाते से 4,000 रुपे हडवे पीडित ने मामली की जानकारी पुलिस अधिक्षक शैडोल से की जानकारी के अनुसार मदेप्रदेश सरकार से प्रसूता गीता बाई को 12,000 रुपे की राशी बेली थी जिसके बाद फर्यारी गीता बाई के बच्चे की तब्यत अचानक खराब हो गई तब ही प्रसूता ऑनलाइन की दुकान पर गई जहां उसने 4,000 रुपे अपने कहने से निकलने के लिए संचालक से कहा फर्यादी महिला का कहना है कि संचालक सतीश ने दो बार मुठा लगाया और कहा कि 4,000 की राशी सरकार ने वापस काड़ दी इस बात की शिकायट फर्यादी महिला गीता बाई ने थाना कोतवाली में की पुलिस ने उक्तिश शिकायट पर तदकाल कारवाई कन्नी की निर्देश दिये हैं गीता बाई मजगमा की है उसका कुछ प्रशूत सब्मंदीत पैसा आया था उसके खाते में टोटल 12,000 रुपए थे वो किसी कियोष्ट वाले के हां जो गाउं का इतिवारी है उसके पास गई थी तो हम उठा उससे लगवा लिया और हम उठा लगवाने के बाद उसका कहना है कि फिर उसने बोला कि तुम्हारा पैसा नहीं निकल रहा है इस तरह से उसने पैसा उसको दिया नहीं इसकी जानक इस तीक लिए हो भी इस बैधानी करवाई किए सर पहले हम चेक करवाने आए थे ऑनलाइन से गाओं में आए तो चेक भारी के यहां तो चेक और पहले अंगुठा लगवा यह तो अंगुठा लगवा आए तो बोला कि 12,000 है आपके फकाते में 12,000 रुपए तो इसके बाद हम नीकाल दो तो फी अंगुठा लगाओ तो बोले कि आपका पैसा घौळ ऑगया पाई सर्चने पा रहा रहा है सर्चिंग नहीं के रहा रहा है सरकार किसी उसका पैसा आया था रिख प्यों आप उससे बोलो मांगो आए तो हम फिर आए तो बोल दिया कि जो करना है कलो हम नहीं देंगे पैसे हमारे खातम नहीं आया है जो करना है कलो आए तो आप कहा है हम सिकायत करने हैं यहाँ है